आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैं दो तरह के हलवे जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी बनते तो चलिए सबसे पहले वाले हलवे की शुरुआत करते हैं। तो कढ़ाई में मैं डाल दूँगी एक कटोरी घी। तो सेम कटोरी का इस्तेमाल आपको करना है मतलब मेज़रमेंट जो है सेम ही हो। तो कोई भी कटोरी छोटी बड़ी आप ले लीजिएगा। और घी जैसे ही मेल्ट हुआ तो मैंने एक कटोरी इसमें डाल दिया आटा। आटे को बढ़िया से भून लेंगे हम। तो आराम से धीमी आँच पे चलाते चलाते आप भुनिएगा। और बहुत ही प्यारा बनता है ये हलवा, जिसे भोग के लिए हम बनाते तो कड़ा प्रसाद हम इसे कहते हैं और वाहिगुरु जी को बहुत पसंद है तो हम ये अक्सर बनाते हैं कड़ा प्रसाद, जिसकी रेसिपी मैं अभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आराम से धीमी आँच पे इसको हमें भुनना है और इसका कलर जब तक बिस्किट जैसा कलर नहीं हो जाता ना, उतना आपको भुनना बहुत ज़्यादा बिल्कुल मत भुनेगा, नहीं तो कई बार होता है कि थोड़ा सा ज़्यादा भी भुन जाता है ना तो कलर डार्क हो जाता है और टेस्ट भी जला सा आता है। बस देखिए, इतना हमें भुनना है। बिस्किट जैसा कलर ये आ चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक कटोरी चीनी। तो सेम कटोरी का इस्तेमाल मैंने किया है। चीनी मैंने डाल दी और उसी के साथ दो कटोरी मैंने इसमें डाल दी पानी का। फटाफट से पानी डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। और ये फटाफट से थिक होने लगता है हलवा। तो ये देखिए, मैं चलाती जा रही हूँ और धीमी आँच पे जब तक ये अच्छे से थिक नहीं हो जाता तब तक आपको इसको चलाते रहना है। तो देखिए, प्यारा सा हलवा, कलर कितना प्यारा सा आया है इसका। बन बन रहा है हमारा, बहुत ही प्यारा सा हलवा बन रहा है, जिसे हम कड़ा प्रसाद कहते हैं और बहुत ही मस्त लगता है खाने में। तो बस इसको मैं चलाती जा रही हूँ, धीमी आँच पे ही इसको भुनना है जब तक कि थिक नहीं हो जाता है। आप गेहूँ के आटे का हलवा कैसे बनाते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका कैस, किस तरह का तरीका है बनाने का, ये भी मेरे साथ आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। कि देखिए, कड़ा प्रसाद मेरा बनकर बिल्कुल तैयार है, गेहूँ के आटे का हलवा कह लीजिए। और भोग लगाते तो ये कड़ा प्रसाद हो जाता है और ये प्यारा सा प्रसाद मेरा बनकर बिल्कुल तैयार है। चलिए अब मैं दूसरी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जो दूसरा हलवा मैं बना रही हूँ वो कैरमल हलवा बना रही हूँ सूजी का। तो मैंने एक चम्मच घी गरम किया, उसमें डाल दूँगी एक कटोरी सूजी। तो यहाँ मैंने छोटी सी कटोरी उठाई है, इसी मेज़रमेंट से हम बाकी चीज़ें भी उठाएंगे। तो हमको पहले क्या करना है, सूजी को रोस्ट करना है। दो मिनट आराम से आप इसको मीडियम टू लो करते हुए रोस्ट कर लीजिए, ताकि हल्का सा इसका कलर जो है चेंज हो जाए, हल्के से जो कच्चापन रहता है सूजी का वो चला जाए। तो ये रोस्ट हो चुकी है, इसको एक बोल में निकाल लीजिएगा। उसके ऊपर डाल दीजिएगा तीन कप, मतलब कटोरी जो हमने उठाई है ना, तीन कटोरी आपको दूध उठाना है, इसमें दूध डालिएगा, बहुत ही प्यारा सा फ्लेवर आता है इस हलवे का। तो दूध को सूजी के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है। दूध नॉर्मल वाला था, गर्म नहीं था। यहाँ पे ना आपको एक कटोरी चीनी लेना है, उसको कैरमलाइज करना है। तो मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम लिया है क्योंकि मुझे ना थोड़ा सा मीठा कम पसंद है, तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे कम लिया है। तो आप एक कटोरी मतलब मेज़रमेंट वैसे जैसे रहती है ना, सेम रहना चाहिए, तो आप सेम भी ले सकते हो। और इसको कैरमलाइज़ करना है, तो हम कैरमलाइज सूजी का हलवा यहाँ पे बना रहे हैं। और जैसे ही शक्कर मेल्ट हो जाए ना, तो इसमें डाल देना है हमें घी। तो यहाँ पे एक कटोरी आपको घी लगेगा, लेकिन मैं वापस से यहाँ पे थोड़ा सा कम घी का इस्तेमाल कर रही हूँ।
तो आपकी चॉइस है, आप पूरा एक कटोरी डाल सकते हो और मेरी तरह कम घी में भी इसको बना सकते हो। तो घी जैसे ही अच्छे से इसमें मिक्सअप हो गया, गर्म हो गया तो ये जो सूजी और दूध का मिक्सचर है ना, इसको हम इसमें डाल देंगे और फटाफट से इसको मिक्स कर लेंगे कैरमल में। तो ये कैरमलाइज हलवा ना बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है और टेस्ट बहुत ज़्यादा यमी लगता है। मतलब जो नॉर्मल हलवा हम सूजी का बनाते हैं ना, उससे कई ज़्यादा टेस्टी ये कैरमल हलवा लगता है। तो आपने कभी नहीं बनाया तो ज़रूर बनाइएगा। कुछ ड्राई फ्रूट्स कटे हुए और कुछ केसर के रेशे मैंने इसमें डाल दिए हैं। टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है इस हलवे का, तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ गेहूँ के आटे का हलवा या सूजी का हलवा मेरे तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा, आपको बेहद पसंद आएगा। तो कैसे लगे आज की रेसिपी, आज का वीडियो, ये दोनों तरह के हलवे आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और पेज पे ना आए तो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और इन यमी हलवों को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।